हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का sheetal uttarakhandi vlog में। तो दोस्तों आज है दूसरा नवरात्रा माँ ब्रह्मचारिणी का। तो अभी आप देख सकते हो अभी बजने बज गई है छः, साढ़े छः होने वाला है और मैं उठ गई थी पाँच बजे। तो मेरा नहाना धोना सब हो गया है, झाड़ू वगैरह मैंने लगा दिया है। और अभी मैं सबसे पहले मैं दोस्तों बनाऊंगी माता रानी का भोग, क्योंकि चूल्हे में सबसे पहले मैं बनाती हूँ नवरात्रों में माता रानी का भोग। तो इसे हमारे इधर चूरमा भी बोलते हैं, पिंजरी भी बोलते हैं, हर जगह ही बनाई जाती होगी। और चलिए बनाते हैं और मैं आपको बताती हूँ मैं किस तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए मेरे किचन में और बनाते हैं।
तो दोस्तों अभी मैं बना रही हूँ चूरमा। तो ये देसी घी ले रखा है मैंने, ये मेरी मम्मी का दिया हुआ घी है, बहुत अच्छा घी बनाती है मेरी मम्मी, एकदम दानेदार घी। तो इसी का यूज करूँगी मैं भोग बनाने के लिए माता रानी का। तो ये अभी आप देख सकते हो, ये मैं चूरमा बनाने के लिए थोड़ा सा मैंने आटा ले लिया है और घी मैंने थोड़ा ज़्यादा रखा है, तो अब अच्छा बनता है ये, अच्छी खुशबू भी आती है दोस्तों और जल्दी से बन जाता है ये। अभी आप देख सकते हो देखते देखते ही बन गया ये। तो ये मैंने रख दिया है एक प्लेट में। तो ये अभी आपको मैं दिखा रही हूँ। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर भी आ जाता है इसका। और मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी थी दोस्तों। तो चीनी ऐड करने के बाद अभी मैं इसमें करूँगी थोड़ा सा जो है ये मैं कर रही हूँ इसमें। अभी मैं सबसे पहले इसमें मिश्री ऐड कर रही हूँ, उसके बाद मैं इसमें चने ऐड कर दूँगी दोस्तों। तो इसे अच्छे से मिला दूँगी मैं और अभी आपको मैं बताऊंगी। तो अच्छे से मेरा भोग बनके तैयार हो गया है माता रानी का। तो अभी दोस्तों मैं बनाऊंगी अभी पंचामृत। तो पंचामृत बनाने के लिए मैंने गंगा जल लिया हुआ है और ये मैंने दूध ले रही हूँ मैं, तो ये इससे ले रही हूँ मैं। तो अभी आप ये देख सकते हो, ये मैं दही ले रही हूँ, तीन चीज़ें हो गई है इसके बाद। ये तो ये मैं अभी ले रही हूँ घी, तो गाय घी है ये। तो ये मैंने अब खुद का बनाया हुआ गाय घी है ये। तो इसे मैं आरती भी करती हूँ दोस्तों और ये मैं इसमें पंचामृत बनाने के लिए भी यूज़ करती हूँ। और मैंने लिया इसमें शहद और अच्छे से मिला दिया। तो ये हो गया है मेरा पंचामृत तैयार।
तो दोस्तों अभी मेरी पूजा वगैरह निपट गई है, ये अभी आप देख सकते हो। तो मैंने निपटा दिया है अपनी पूजा और सुबह की आरती भी मैंने कर दी है।
तो दोस्तों ये मैंने अपने मंदिर में भी दिया वगैरह जला दिया है और आपको मैं बता रही हूँ ये मेरा अपना घर का मंदिर है। तो ये मैंने चौकी लगा रखी है, इसके भी मैं आपको दर्शन करवा रही हूँ दोस्तों। तो ये हो गई है मेरी पूजा।
तो दोस्तों आज मैं जा रखी थी, अभी जब मैं पूजा वगैरह कर दी, बच्चों को नाश्ता दे दिया, उसके बाद मैं गई कीर्तिनगर, क्योंकि वहाँ मेरी मम्मी ने सामान दे रखा था। तो मैंने अभी आपको बताऊंगी मैं सामान। तो ये सारा सामान मम्मी ने दे रखा था और सबसे ज़्यादा ज़रूरी मेरे लिए फूल थे दोस्तों। तो जो ये मम्मी ने ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि फूलों की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और अभी तो पूजा वगैरह के लिए चाहिए होते हैं। और दोस्तों ये हैं बुखड़े, तो अभी मैं आपको बताऊंगी भी। तो ये बुखड़े भी मम्मी ने दे रखे हैं। और <laughs> ये मम्मी ने दूध पे ना ये लगा रखा है ये धागा, ताकि मैं पहचान जाऊं कि ये दूध <laughs> ये दूध है। तो ये है मट्ठा, तो इस छोटी सी बोतल में दे रखा मट्ठा, मट्ठा ज़्यादा नहीं दिया मम्मी ने, और थोड़े से बट they रखे हैं। और तो मम्मी ऐसी होती हैं दोस्तों।
तो मम्मी ने ये बुखने दे रखे थे, इसमें तिल भंगजीर वगैरह ही मिला रखी थी, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं दोस्तों ये बुखने। और थोड़े से मम्मी ने अखरोट भी दे रखे थे, अभी मैं आपको बताऊंगी। और सबसे ज़्यादा मैंने अभी आपको बोला कि मुझे फूल की ज़रूरत थी, जो कि मम्मी ने दे रखे हैं वहाँ से, क्योंकि बहुत ज़्यादा फूल लगा रखे हैं मेरी मम्मी ने। तो ये मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। और थोड़ा सा मम्मी ने अखरोट भी दे रखे थे, तो वहीं पर पेड़ है हमारा वहाँ, तो इसलिए अखरोट भी दे दिए मम्मी ने। तो ये बुखने अभी मैं आपको बता रही हूँ। और ये जो ये कद्दू है ये आधा ही।
तो दोस्तों यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश हो गई है। ये मेरा तुलसी का पेड़ है, आधा सूख रखा आधा हरा है, तो बहुत ही ज़्यादा बारिश होने लग गई इधर। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, अभी मैंने आपको बता दिया, यहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही है। और शाम के डेढ़ बजे से यहाँ बारिश शुरू हो गई थी और अभी ढाई बज गया है, तो बारिश ऐसी ही है यहाँ, शायद लग रहा है मुझे आज पूरे दिन भर बारिश होने वाली है। बनिए रहे मेरे वीडियो में, मेरे ब्लॉग में दोस्तों। तो चलिए अंदर चलते हैं, लगाते हैं यहाँ कुंडी। बारिश आ रही है ना?
हाँ। तो दोस्तों ये मैं कद्दू की सब्ज़ी बना रही हूँ। कद्दू की सब्ज़ी बनाते हैं व्रत में और खाते भी हैं। तो ये अभी आप देख सकते हो सरसों के तेल में रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर कर रखी है पहले से, तो आप वहाँ जाके भी देख सकते हो। तो ये मैं कद्दू की सब्ज़ी बना रही हूँ व्रत के लिए सेंधा नमक में। तो ये मैंने नमक मिर्च इसमें ऐड कर दी है और ये अभी पकी नहीं थी ये सब्ज़ी, तो थोड़ी कच्ची थी, तो थोड़ी देर में मैं आपको बताऊँगी। तो दोस्तों ये है मेरा आज का खाना। तो सब्ज़ी भी मेरी अभी देख सकते हो आप पक रही है। और ये थोड़ी सी दाल है, राजमा की दाल, और दूध भी मैंने साइड में रखा हुआ है और थोड़े से मैंने चावल भी बना दिए थे, तो ये मैं आपको बता रही हूँ। तो ये अभी आप देख सकते हो, ये रोटी भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये है मेरा अभी खाना, तो रात का खाना मैंने बना दिया है।
आपको पहले ही बता दिया था।
तो ये दाल को भी मैं आपको दिखा रही हूँ।
तो दोस्तों ये है राजमा। तो दोस्तों अभी मैंने खाना वाना बना दिया है, अभी मैंने आपको बता भी दिया है। और तो दोस्तों अभी मैं करूँगी पूजा और सीधा आपको मिलती हूँ मैं खाने पे। तो तब तक के लिए बाय बाय।
तो दोस्तों अभी ये हमारी पूजा वगैरह हो गई है। आज मेरे बेटे ने और मैंने की साथ में पूजा। तो अभी मैं इसको प्रसाद दिया। प्रसाद कैसे हो रहा है?
अच्छा है।
तो ये है माता रानी का जो मैंने भोग लगाया था सुबह को, तो ये वो है।
ना।
चलिए अब खाते हैं खाना। आज लाइट भी नहीं है इधर, तो इन्वर्टर की लाइट है ये, थोड़ा बहुत जो दिख रही है आपको। तो चलिए पहले खाना खा। तो दोस्तों अभी टाइम भी हो गया है खाना खाने का, तो आठ साढ़े आठ हो गया है टाइम। तो ये है आज का मेरा व्रत का खाना। तो ये मैं अभी आपको
तो दोस्तों ये है मेरा आज का व्रत का खाना। ये कद्दू की सब्ज़ी और राजमा की दाल और दो रागी की रोटियां मैंने ले रखी हैं दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और नवरात्रि के ब्लॉग ब्लॉग और खाना मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी और मिलूँगी आपसे एक न्यू ब्लॉग में न्यू रेसिपी के साथ।